खबरीवा जिले की नई गड़ी छेतर की है जहां लगातार बच्चों के विकास की बड़ी बड़ी बाते की जाती हैं लेकिन जब बच्चों से पूछा गया तो जानकारी हुई कि उन्हें मिनु आधार पर बच्चों को भोजन नहीं दिया जा रहा जन्पत के अधिकारियों को सूचित करने पर भी इतनी बड़ी समस्या क्यों हो रही है कौन इन बच्चों का भोजन छीन रहा है अब देखना यह होगा कि इसी तरह बच्चों के पेट का भोजन जिम्मेदार लोग खाते रहेंगे या उन्हें वापस करेंगे आईए सुनाते हैं बच्चे और सिच् क्या मिलता है और कुछ मिलता है रोटी ये सब्ची पुलाओ खीर नहीं मिलता है कभी भी नहीं मिलता है डेली आपको सिर्फ चावल और दार मिलता है है ना किस क्लास में हो आप कौन सी स्कूल है पैकन गाओ आपको क्या नम मिलता है और दाल चावल के लाब और कुछ मिलता है आपको जैसे रोटी मिलती हो खीर मिलती हो खीर कभी पाए है आप नहीं पाए है पुलाओ चावल का पुलाओ बिला है कभी चावल मिलता है है ना बांकि कुछ नहीं मिला क्या नाम लिखती है आप क्या नाम है आपका सिवानी किस क्लास में है एक चलो ठीक चलो कौन है जैसे बच्चों भी बता रहे हैं कि हमको खाने में सिर्फ चावल दाल बीड़ता है आप क्या लिखते हैं अपना नाम पहले बता हैं क्या है अब किस पत्पे हैं साहक चुछा जो बच्चे बचा बता रहे हैं कि हमें सिर्फ दाल और शावल मिलता है क्या सच है इसके अलावा कुछ नहीं मिलता है बच्चे 50 परसंट रहते हैं सब्सक्राइब किस क्लास तक है नमस्कार रिवा मैं हूँ भानुपंडिक और मैं हूँ अनीता भड और हमारे आपकी शिर्फ दीवा 11 दिसेंबर 2022 क्रिष्णा राजकपूर ओडियोटॉरियम में एक सुरो की महफिल सजाने जिसका नाम है उडान शाम गजल एक शाम सूफी संगीत के नाम में अपने प्रस चुकला जी का जिनों ने हमें घुबा शेह रामन के किया सूफी वाल दे